Hi guys, welcome back to my channel Richa Mehra shorts. और आज की recipe मैं लेके आई हूँ बूंदी की कढ़ी, जो कि सिंपल तरीके से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो बूंदी की कढ़ी तड़का मारने के लिए सिर्फ हमें चाहिए थोड़े से करी पत्ता, सूखी मिर्च। अगर आप सूखी मिर्च नहीं डालना चाहते तो आप चार पांच कच्ची मिर्च भी डाल सकते हो। और यहाँ पे लिया है मैंने दो टमाटर। तड़का का सामान तैयार करने के बाद यहाँ पर लिया है मैंने एक पतीला। पतीले में मैं दो से तीन चम्मच डालने वाली हूँ बेसन। बेसन के ऊपर ही डाल दूँगी मैं दही। दही आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, क्योंकि ये दही के टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। कोई दही बहुत ही ज़्यादा खट्टी होती है और कोई दही नॉर्मल होती है, तो आप अपने हिसाब से दही इसमें मिक्स कर सकते हैं, जितनी भी क्वांटिटी आपको चाहिए। उसके बाद बेसन और दही को हमें बहुत ही अच्छे से फेंटना है, जिससे कि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना बने। आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाना है और दही और बेसन को बहुत ही अच्छे तरीके से फेंटते जाना है। और जब दोनों ही बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए तो आपको इसमें डाल देना है पानी। जितना आपको कढ़ी बनाना है आप उतना पानी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन ग्लास पानी डाल दिया है। आप देख सकते हो कि जो मैंने पतीला लिया था वो पूरा भर चुका है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर लेना है हमें एक कढ़ाई। कढ़ाई पे मैंने तेल डाल दिया है और गर्म करने को रख दिया है। जैसे ही तेल गर्म होगा इस पे डाल रही हूँ मैं हींग। हींग डालने के बाद मैं डालूँगी सरसों, जिसे राई भी बोलते हैं। कढ़ी बनाने के लिए हम जीरे का यूज़ नहीं करते। जब राई तड़क जाएगी तब हम इस पे डालेंगे जो हमने कट करके रखा था सूखी मिर्च, करी पत्ता, और डाल देंगे हम टमाटर। टमाटर डालने के बाद हमें टमाटर को बहुत ही अच्छे से पकने देना है और जैसे ही टमाटर सॉफ्ट हो जाए हमें उस पर डालनी है हल्दी। हल्दी के बाद थोड़ा सा धनिया पाउडर डालना है। इसमें गरम मसाला बिल्कुल भी नहीं डलता है। और डाल देंगे थोड़ी सी पीसी मिर्च। जब हल्दी पक जाए तो अब हमें इसमें डालना है पानी। पानी आप थोड़ी सी क्वांटिटी में डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी डाला हुआ है। पानी डालने के बाद आपको ढक के रख देना है इसे पाँच मिनट के लिए, जब तक कि पानी में उबाल नहीं आ जाता। पानी में उबाल आ जाने के बाद जब हम इसमें बेसन और दही का घोल डालते हैं तो ये इसमें बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है और कढ़ी बनाते समय दही के फटने का बिल्कुल भी चांस नहीं होता। तो आप ये वाली ट्रिक ज़रूर फॉलो करना। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने ढक के रख दिया था इसे पाँच मिनट के लिए। अब इसमें बहुत ही अच्छे से उबाल आ रहा है, तो अब हम इसमें घोल डाल सकते हैं।
घोल को डालने से पहले आपको एक बार अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद ही आप देख सकते हो कि कढ़ी का कलर कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बेसन और दही का घोल डालने के बाद कढ़ी को बिल्कुल भी ढका नहीं जाता है, आपको इसको ओपन ही रखना है और आपको चम्मच चलाते रहना है जब तक कि कढ़ी अच्छे से पक ना जाए। कढ़ी में पकने का मतलब ये होता है कि जब हम उसमें बेसन डालते हैं तो बेसन का कच्चा कच्चा फ्लेवर नहीं आना चाहिए, इसलिए कढ़ी को मीडियम फ्लेम में 10 से 15 मिनट तक के अच्छे से उबलने देना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि कढ़ी में बहुत ही अच्छे से उबाल आ रहा है और हमारी कढ़ी पक चुकी है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम कम करेंगे और जो बूंदी है वो हम कढ़ी के ऊपर डालते जाएंगे जितनी भी क्वांटिटी में हमें डालना है। बूंदी डालने के बाद आपको कढ़ी को पकाना नहीं है, जैसे ही आप पूरी बूंदी डाल दें कढ़ी में वैसे आप इसे अच्छे से मिला दीजिए कढ़ी के साथ और गैस बंद कर दीजिए। बूंदी अपने आप ही सॉफ्ट हो जाएगी। तो गाइज़ यहाँ पे बूंदी कढ़ी रेडी है। अगर आप लोगों को मेरी recipe वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Bye guys.